नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल धूप आराधनई में। दोस्तों, धूप आराधनई में आज हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप Durgapuja में यानी कि Navratri में जो है दोस्तों आप दो Dhunachi धूप से माँ की पूजा कर सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो हमने धूप प्रज्वलन के बारे में आपको बताया और दीपक के विषय में भी इस विषय में थोड़ा बहुत आलोचना हमने किया है, पर किस तरीके से आप जो है दो Dhunachi धूप जला सकते हैं माँ के सामने और माँ को प्रसन्न कर सकते हैं, इस बारे में आज हम आपको बताएंगे। दोस्तों देखिए, आप अगर कभी बंगाल में बनारस या फिर जो पूर्व भारत का जो क्षेत्र होता है ना, यानी कि इलाहाबाद, बिहार, ऐसे क्षेत्र में भी अगर आप जाते हैं और रांची में भी दोस्तों अगर आप जाते हैं तो वहाँ पर देखिएगा आप दोस्तों कि Durgapuja में, यानी कि जहाँ पर Durgapuja कहा जाता है Navratri के उत्सव को, तो वहाँ पर Dhunuchi काफ़ी प्रयोग किया जाता है। वैसे प्रतिदिन की पूजा में भी Dhunuchi जो है वहाँ पर प्रयोग तो करते ही है, पर Durgapuja के समय खास कर उसका प्रयोग करते हैं। कहा जाता है कि ये जो धूप है ना, इसके जो धुआं है, इसके माध्यम से भी माँ जो है भोग लगाती है। यानी कि ये भोग लगाते हैं का मतलब ये है कि दोस्तों धुआं जैसे हम करते हैं ना, जैसे हवन के धुआं है, वो एक पॉजिटिव एनर्जी होता है और भगवान उसके माध्यम से भी गंध के माध्यम से, जैसे हम लोग कहते हैं ना गंधे अर्ध भोजन, यानी कि गंध से ही अर्ध भोजन होता है। तो धूप हम जब अर्पित करते हैं, बहुत सारे सुगंधित धूप, बहुत सारे भेषज जो चीज़ें हैं उन सारी चीज़ों को जलाकर हम जब धूप करते हैं तो वो भी एक तरीके से देवताओं के लिए जो है एक नैवेद्य हो जाता है दोस्तों। तो इसे ही भोग लगाना कहा गया है कई जगह पर कि देवताओं के भोजन जो है वो ये भी है और एक तरीके से नैवेद्य भी है। तो इस तरीके से धूप का काफ़ी ज़्यादा जो है प्रयोग किया जाता है पूर्व भारत की पूजाओं में। दोस्तों, मैं दो Dhunuchi धूप के बारे में इसलिए कहता हूँ क्योंकि ये कहते हैं कि आप जब एक चीज़ कर रहे हैं, एक चीज़ से जब आप कोई मनोकामना कर रहे हैं या फिर कोई पूजा कर रहे हैं, उससे बेहतर होता है कि वो चीज़ अगर दो हो। जैसे बहुत सारे जगह पर आप देखेंगे कि जुड़वा होता है, जो कुछ भी दिया जाता है, यानी कि माँ को अगर जो है पुष्प चढ़ाए जाते हैं कमल के, तो वो दो पुष्प चढ़ाए जाते हैं। अगर नारियल चढ़ाए जाते हैं तो जुड़वा चढ़ाए जाते हैं। अगर कोई और वस्तु भी चढ़ाए जाते यानी कि चुनरी चढ़ाए जाते तो दो चढ़ाए जाते। तो उसी तरह अगर आप Dhunachi धूप जो है वो भी आप दो पात्र में जलाते हैं, यानी कि एक में आप निवेदन करते हैं और दूसरे में आरती करते हैं, तो वो बहुत सही रहता है दोस्तों। दोस्तों जिस पात्र में हम निवेदन कर रहे हैं माँ को, यानी कि Dhunachi धूप जिस पात्र में निवेदन कर रहे हैं, तो वो एक तरीके से धूप नैवेद्य हो गया दोस्तों, यानी कि भगवान माँ जो है उस धूप के अघ्रायन से, यानी कि ये धूप मग्रपयामी हम कहते हैं ना, माँ को जब धूप दिखाते हैं तो उस धूप के धुएं से जो है ना माँ जो है नैवेद्य ग्रहण कर रहे हैं एक तरीके से। इसे एक तरीके से निराकार पूजा भी कहते हैं कि माँ की, जिसे हम साकार विग्रह की पूजा कर रहे हैं, माँ तो निराकार रूप में भी हमारे चारों ओर वायु रूप में विराजते हैं। तो एक तरीके से ये निराकार पूजा भी कहा जाता है कि निराकार माध्यम से जो है माँ इस तरीके से नैवेद्य ग्रहण करती है धूप के माध्यम से। और हवन के माध्यम से भी यही विषय होता है। तो हवन तो हम लोग वैसे घर की पूजा में हर समय नहीं कर सकते, तो उस जगह पर जो है ये Dhunachi धूप बहुत ही कारगर होता है दोस्तों। तो दोस्तों वो हमेशा जो है आप जब पूजा करें ना माँ की, तो आप अगर ये संकल्प ले पाते हैं पहले दिन कि मैं प्रतिदिन जो है दो Dhunachi धूप करूँगा, तो ये बहुत बेहतर होता है दोस्तों। दोस्तों अक्सर मैं जब पूजा करता हूँ तो मैं दो Dhunuchi धूप से ही पूजा करता हूँ, मैं अलग से दीपक भी नहीं जलाता हूँ। मेरा मतलब ये नहीं है दोस्तों कि दीपक नहीं जलाना चाहिए, पर दीपक को अपने आप शांत होना पड़ता है दोस्तों। पर Dhunuchi धूप अगर आप जलाते हैं तो उसमें तो अग्नि ही होती है दोस्तों। कहा जाता है कि दीपक के माध्यम से जो है हम माँ की साक्षात दर्शन कर रहे हैं, तो इसमें भी जो है धूपाग्नि में भी अग्नि ही होती है, उसके जो सुगंधित धुएं हैं उससे भी हम माँ को जो है महसूस कर सकते हैं कि माँ हमारे चारों ओर ही है वायु रूप में। तो वो जैसे अग्नि रूप में हम दीपक में माँ के दर्शन करते हैं, यहाँ पर वायु रूप में भी माँ के दर्शन करते हैं, माँ को महसूस करते हैं धूप के माध्यम से दोस्तों। इसलिए जो है मैं धूपाग्नि के माध्यम से ही पूजा शुरू करता हूँ और उसके बाद जो है मैं Dhunuchi धूप और पंच दीपक जलाकर आरती करता हूँ दोस्तों। दोस्तों आरती का अगर Dhunuchi जो है अलग रखा जाए तो ये बहुत अच्छा ही होता है दोस्तों, क्योंकि वो तो हमने निवेदन कर दिया तो उसके बाद उसी से आरती करना सही नहीं होता है। अगर आपके पास दोनों मतलब दो Dhunuchi अगर आपके पास नहीं है तो आपको उसमें करने से कोई समस्या नहीं है दोस्तों, जिसमें आपने निवेदन किया उससे ही आप आरती कर सकते हैं। पर अगर आपके पास जो है ना दोस्तों कि आपके पास दो Dhunuchi है तो ये बहुत ही अच्छा रहता है कि ये आप एक Dhunuchi जो है माँ को निवेदन करें और दूसरे Dhunuchi से जो है वो आप माँ की आरती करें दोस्तों। दोस्तों Dhunuchi हमेशा पीतल का ही आप मंगवाएं। बनारस में अगर आप जाते हैं दोस्तों तो वहाँ से आप अपने मनपसंद के अनुसार जो है बनाकर भी लेकर आ सकते हैं। और अगर आप एक बार बनाकर ले आते हैं या फिर दो Dhunuchi जो है खरीद लेते हैं ना पीतल के, तो वो आपके पास जो है आपके लाइफ टाइम के लिए भी रह सकता है, क्योंकि ये ख़राब नहीं होता। अगर आप ध्यान से इसे थोड़ा साफ करेंगे या फिर मांजते रहेंगे तो ये बहुत जल्दी ख़राब नहीं होता।
आप इसे हर पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। दीपावली पर इस्तेमाल करते हैं, सत्यनारायण पूजा अगर आप घर पे करते हैं तो उसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप अपने घर पे जो है गणेश उत्सव मनाते हैं तो उसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जन्माष्टमी, रामनवमी, किसी भी पूजा में जो है आप दोस्तों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों कहा जाता है कि ये माँ को जो है ना गुग्गुल धूप के जो धुएँ हैं वो बहुत ही प्रिय होता है, इसलिए अगर आप दो Dhunuchi में ये माँ को वो धूप निवेदन करते हैं, धूप आरती करते हैं, तो माँ इस दौरान जो है बहुत ही प्रसन्न हो जाती है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप 9 दिन में जो है Dhunuchi कर रहे हैं माँ के सामने, तो हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप सुबह के समय भी जो है Dhunuchi कर रहे हैं ना, यानी कि निवेदन करके आरती कर रहे हैं दोस्तों, तो संध्या के समय या फिर दोपहर के समय जब आप उसे कर रहे हैं तो उसे मांज कर ही ज़रूर इस्तेमाल करें दोस्तों। बहुत सारे लोग क्या करते कि बिना मांजे ही उसे इस्तेमाल करते, ये सही नहीं है दोस्तों। आप प्रति समय जब भी आप निवेदन करें या फिर आरती जब भी आप करें ना दोस्तों, तो उसे इस सही तरीके से मांज कर ही जो है उसे इस्तेमाल करें दोस्तों। बहुत सारे लोग जो है ये प्रतिदिन सुबह देते हैं तो दूसरे दिन मांजते हैं या फिर जब थोड़ा काला हो जाता है उसके बाद ही उसे मांजते हैं, ये सही नहीं है दोस्तों। आप जब भी दे, यानी कि वो झूठा हो जाता है, एक बार हम जैसे नैवेद्य किसी थाली में चढ़ाते तो उसे बिना मांजे क्या हम दोबारा नैवेद्य चढ़ाते हैं? नहीं ना दोस्तों, क्योंकि वो थाली जो होता है ना वो झूठा हो जाता है दोस्तों। तो झूठन में तो हम नहीं चढ़ा सकते माँ को दोबारा, तो इसलिए हर बार हर बार आप धूप करने से पहले धूप पात्र को अच्छे तरीके से मांज ले, धो ले। हाँ, बहुत ज़्यादा अगर आप साफ नहीं भी कर पाते हैं हर बार, तो कम से कम जो है उसे धो ज़रूर ले दोस्तों, उसके बाद ही उसमें जो है आप धूप निवेदन और आरती करें दोस्तों। दोस्तों तो Navratri के दौरान आप माँ को पीतल की Dhunuchi में ये जो है ये धूप ज़रूर करें दोस्तों, इससे माँ बहुत ही प्रसन्न होती है। और आप अगर कभी बंगाल के या फिर बनारस में कभी आप Durgapuja देखने जाते हैं या फिर आपने देखा ही होगा दोस्तों, तो वहाँ पर इस नियम को जो है ना धुनो पोड़ानो या फिर Dhunuchi आरती, इन सारी नियमों के माध्यम से निभाए जाते हैं। कहा जाता है कि इससे अगर आप Navratri में पूजा करते हैं, यानी कि दो Dhunuchi से अगर आप माँ की पूजा करते हैं जुड़वा Dhunuchi से, तो आपके घर में जो है एक साल भर के लिए सुख शांति बनी रहती है, माँ की कृपा बनी रहती है। क्योंकि ये इसके माध्यम से जो है जो भी सारी बुरी होती है, जो भी सारी नेगेटिविटी होती है ना आपके अंदर या फिर आपके घर में या फिर हमारे मन में, उस चीज़ को जो है इस धूप के धुएं से जो है माँ नष्ट कर देती है और एक सकारात्मक ऊर्जा जो है हमारे अंदर भर देता है। इसलिए देखिएगा दोस्तों, जब भी हम लोग धूप जलाते हैं ना पूजा स्थल पर, तो वो हमें एक पॉजिटिविटी से भर देता है, हमें बहुत एकाग्र कर देता है। तो इसलिए दोस्तों आप अगर हो सके तो इस Navratri में पूरे 9 दिन जो है आप दो Dhunuchi धूप से जो है माँ की आरती करें, पूजा करें दोस्तों। और उसके बाद आपको ये पॉजिटिविटी का एहसास ज़रूर होगा दोस्तों, साल भर होगा दोस्तों। और आप जब जैसे Navratri के बाद जब आप लक्ष्मी पूजा के दौरान यानी कि दीपावली के समय भी आप करेंगे, या फिर कभी-कभी आप अपने घर पे भी ऐसे कोई पूजा या फिर व्रत रखते हैं तो उसमें भी अगर आप करते हैं ना दोस्तों, तो देखिएगा उसमें बहुत ही ज़्यादा एक पॉजिटिव फल आपको जो है वो मिलेगा दोस्तों। दोस्तों वो इस तरीके से आप जो है इन Navratri के दौरान दो Dhunuchi धूप करें, और अगर आप करते हैं दोस्तों तो मुझे वो भी आप कमेंट्स करके बता सकते हैं दोस्तों, और किस तरीके से करते हैं। यानी कि बनारस में या बंगाल में रहने वाले लोग तो इसे करते ही हैं दोस्तों, और दूसरे जगह भी अगर आप रहते हैं भारत में तो वहाँ पर भी क्या आप करते हैं, तो ये भी आप मुझे कमेंट्स के ज़रिए बताएं दोस्तों, आप करते हैं या नहीं करते हैं, या फिर इस वीडियो को देखने के बाद आप करने के बारे में सोच रहे हैं या नहीं सोच रहे दोस्तों। तो इस वीडियो में जो भी जानकारी मेरे पास था DhunachiDhoop के बारे में मैंने वो आपको दिया Durgapuja के दौरान। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दे दोस्तों, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले दोस्तों। दोस्तों मिलेंगे अगले किसी वीडियो में अगले किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।